प्यारे विद्यार्थियों मैं थोड़ा सब्दा अपने यूटूब चैनल ते पहुत पहुत स्वागित कर दा हैं असी आज दी इस वीडियो दे विच बिजली दे बारे मुंडली जानकारी जो चैप्टर असी शुरू किता है उस पार्ट नंबर चार शेयर कर जा रहे हैं इस तो पहला आसी इस दे तिन पार्ट दे मल्टीपल च्वाइस कोश्चन डिस्कुस कर चुके हैं जिना ने वीडियो नहीं देखी उस लिंक तो नो इस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन चे जा तो उसी इस चैनल दी प्ले लिस्त जाके वीडियो देख सक दियो तो कोश्चन नमबर नेक्स अडिको 25 है तो सब तो पहला एक फिगर देना रिलेटेट कोश्चन है जो तुसी डाइगराम दिख सक दियो नीचे दिते के चितन चंगी तरह पर्खंत बाद प्रशन नमबर पची तो लेके ती तक दे जड़े जवाब दोसी इस डाइगराम देना सबंदत है ओथ उस इस डाइगराम तो देने है एजो डाइगराम है जिस विच दो रजिस्ट्रंस जड़ी हैं सीरी ज़िच लगी ह एक टीए वार फोर आ गया तो पहले कोशन देखो कि सरकट कुल और जिस्टेंस की यह कुल और जिस्टेंस तो सरक्ट करना एंगे इस था कि जड़ा सरकट पैरलल जगिए इस दीड़ जिस्टेंस जड़ी यहां बनागी है ते सुपत्व और नीची एक मेंट पार्लप जे लि बागने आगे पैरलेल विच की कर देगे है जो दो डो गुना कर लेने फूर्य फल्य जम्मा कर लेने हैं उपर 10 सो आगया थले बी पंजा तो यानि कि A जो पार्ट है A तो लेके B तक A रिजिस्टन्स किनी आगी जी 5 ओम ए वाला पार्ट है इच प्रेक्शन किती से कि A रिजिस्टन्स जड़ी है 5 ओम आएगी तो टोटर रिजिस्टन्स जड़ी है उस सीरीज विच तुसी जो तो कॉनेक्ट करोगे जानेगी पांच जमा पांच सीरीज विच रिजिस्टन्स जड़ी है एड़ हो जन्दी है तो इसे जो पहला आंसर आजएगा जी 10 ओम नेक्स्ट कोश्टन है कोश्टन नमबर 26 हैा जिसे विच AI ते बी दे बिचकार किन्ना प्रतीरोध हो जोएगा तो उसी डाइगराम तो देख 1959 किन्नी दो रिजिस्टन्स लगई दिए कि छे ओम दी थे 1 सार ऑम दी ते इस al अ जी 10 ऑप्शन सेकंड इस दा रही टांसरा जागा जी दस ओम उस वाद कोशन नंबर स्थाई है जिसे विच बिंदू सी ते डी दे विच विचकार कुल प्रतिरोध दसना जी किन्ना होएगा तो डाइगराम ते फिर आजने हैं सी ते डी एसाड़ को पाइंट सी ए यह वाला पाइ पहला आगया जी साड़ को जी पंज ओम उस तो बाद कोशन है कोशन नंबर ठाई जी सरकर दर्च कुल करंट दी मात्रा कैलकुलेट करनी है तो इस डाइगराम दा आसी जी टोटल करेंट टोटल जिस्टेंस है कैलकुलेट कर चुकी है एथो तक जड़ी रिजिस्टेंस ही अध़ हुऌय सकता हुआ की सड़ी डोट ही सचरी आगें सी इस प्लाइंज से शिड़ी रिजिस्टेंस ही तोटल जदी रिजिस्टेंस हा ऊगी जी दस ओम वोल्ट इस केनी हा गी सो वोल्ट तो इसी कर्एंट कैलकुलेट कर सकते हैं ते कर एंट टी वेलिव किन आगी वोल इस्टेस बटा आर वोल्टीज की निया है साडे खोल जी सो अगी आगी ते contar दो सड़ कर एक अंपे दास की कट मेविश्र गारंगा कने जीक आजएगेanor 4 both अन्प्र लिए लिए द यीकिआल माथ Agnes tren लिखन साथ यह जिस दे विच है current i2 देता है 1.5 गुना i4 current ते i2 current आजेगा 6 बटा 4 गुना i4 ते i2 current ते i4 जिड़ा सेम है यह जार राइट आंसर होंदा है पहला सी डाइग्राम ते चल दिया है ते डाइग्राम दे विच दूसी देख सकते हैं जिड़ा i2 ते i4 current है देखो जिए series दे विच connect है तो series circuit दे विच जिड़ा current होंदा है वो सेम होंदा है इधा means है कि जो i2 current है ते i4 current है इती value की होज़ेगी जी सेम होज़ेगी इस करके इसदा जो option third इसदा जिड़ा right answer आना है next question है सदेकोल question number 30 है जिससे विच current i3 दी मातरा किन्नी होवेगी current i3 दी मातरा दसनी है जी i3 दी मातरा दूसी सब तो पहला सी diagram द्यानने है i3 दी मातरा है देखो जी ए i3 है i3 दी current दी मातरा दसनी है किन्नी होज़ेगी तो इस तो जीड़ा answer है वो आजएगा जी 5 ohm क्योंकि total current से देखो जीड़ा total current से आई वो साथ देखो आ गया 10 ampere ठीक है तो उस बाद एथे जड़ा current है series विच वी 10 ohm connect किती है तो एथे जो resistance है वो 10 ohm दी है तो total current है अगर साथ देखो 10 ampere है तो 5 ampere current एद़र आजएगा तो 5 ampere current है वो एदर flow होएगा क्योंकि same resistance connect हो इदी है इस कारण जो is the answer है question number 30 option 3rd आजएगा जी punch ampere is the right answer आजएगा next question number 30 है next question है कि किसे conductor दा प्रतिरोध केडियां केडियां गलना ते निरबर करदा है प्रतिरोध नूँ असी कहने है जी resistance इदा फार्मूला सानु पता कि जड़ी resistance हों दिया हो डिरेक्टली परपोर्शनल हों दिया जी length दे इन्वर्सली परपोर्शनल हों दिया है area of cross section दे ठीक है जी ते आर असी लेग देने है बराबर रो इन्टो एल बटा ए तो इदे विच जीड़ी फेक्टर एक आ गया साठीकों लेंग था गी एक area of cross section आ गया हों असी option देख देएं सब तो पहला है कि जीड़ी प्रतिरोध है ओं कंड़क्टर दी लंबाई ते निरबर कर दी है यह सी होना ही फार्मूल जी दासता है यह थे तेंपरेचर भी डिपेंड कर दे ओप्शन लास्ट है कि उपर दिते सारे यह उप्शन ससा इस दा राइट आंसर आजएगा कि जीड़ी और जिस्टेंस है जाने कि प्रतिरोध है ओं कंड़क्टर दी लंबाई ते निरबर कर दी है क्रॉस सेक्शन केतरफाल दी निरबर कर दी है और कंड़क्टर दे टेंपरेचर दे उपर भी डिपेंड कर दी है ठीक है जी उस तो बाद नेक्स्ट कोशन आगया साथ देखो 32 किसे कंड़क्टर दा अर्जिस्टेंस हीट लिखे विच्चों केड़े ते निरबर नहीं कर दा तो सेम ही कोशन है और आगया साथ दे पदार्थ कंड़क्टर दी रिजिस्टिविटी कंड़क्टर दी इंसूलेशन दे कंड़क्टर दे ब्यास याने कि इंसूलेशन दा सी पिछे डिस्कस नहीं किता कंड़क्टर दा पदार्थ एवी रिजिस्टेंस उपर डिपेंड कर दे कि जड़ा कंड़क्टर है किस मट दा बने है, copper दा बने है, aluminium दा बने है, उस साब दे नाल, वो डिपेंट कर दे है, nature of material, ते resistivity, ते जड़ा option is the answer आजेगा जी, conductor दी insulation, इंसुलेशन, जड़ी हो resistance जो पर डिपेंट नहीं कर दी, इस कार के is the question दा जो answer है, वो question, third option आजेगा, conductor दी insulation, next question है, कि किसे conductor दी, जड़ी resistance दी, लंबाई, उस सिद्धे न पाती हों दी है, उल्टा न पाती हों दी है, जब बर्ग दे सिद्धे न पाती हों दी है, जब बर्ग दे उल्टे न पाती हों दी है, तो जड़ी resistance है, जड़ी resistance जड़ी लंबाई हो, सिद्धा न पाती हों दी है इन्हों सी कहने है डिरेक्टली प्रपोश्टल कि अगर लेंग्ध वदेगी तर जिस्टेंस भी वदेगी लेंग्ध कटेगी तर जिस्टेंस भी कट वेगी तो इन्हों सी कहने है जिस्द्धा अनुपाती अगर उल्टा अनुपाती है अंदा उल्टा अनुपाती है अंदा area of cross section next question देख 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 कोशन नमबर 34 है जिसे विच है कि किसे conductor दी resistance उस दे cross section दे की हुं दिया ते होई सेम कोशन आ गया कि resistance जड़ी है सिद्धी उनपाती हुं दिया जी लंबाई दे ते उल्टी उनपाती हुं दिया है area of cross section option second is the right answer है next question है question number 35 है जेकर किसे conductor दा ब्यास दो गुना वदा दिता जावेता उस दी resistance दो गुना हुएगी जाँ अद्धी हुएगी जाँ एक चुथाई हो जाएगी जा उपरोक्त विच्चों कोई भी नहीं है तो इस दा उसी answer calculate के ता बहुत ही important question है बहुत बार पेपर दे वेचे question repeat होंदा है जेकर किसे conductor दा ब्यास दो गुना वदा दिता जाए तो उस दी resistance जड़ी है ओ किन्नी होएगी इस दा answer आजाना दे एक चुथाई हो जाएगी इदी आसी एक calculation भी कर देया अलग पेज देता कि तो अनू अच्छे तरीके देना समझ आ जाए होना ही question केता सी जो answer आया ही एक बटा चार जाने की एक बटा चार answer आया ही चताई और सब तो पहला एक question दो दूसी numerical समझो कि जड़ी सा डेकोल और जिस्टें सुन दी है उसा फार्मूला यां दा रो इन्टू एल बाइ ए और रो नूसी कहने है जी अर्जिस्टिविटी यह जड़ी रो है रह चो रो नूसी कहने है अर्जिस्टिविटी यह जो मैं मैं ते मार किती है अर्जिस्टिविटी ठीक है जी तो जो दो असी इस दे विच आर दी वैल्यू कैल्कुलेट कर दे ते यह आजंदा सा डेकॉल रो एल बाई ए इस दे विच डायामीटर डबल दी गल किती है तो एरिया अफ जिससरा मालनों इसा डेकॉल कंड़क्टर है और जिससा एरिया उफ क्रॉस सेक्षिन असी ए दिना डिनोड कर दे एक इस दे बराबर हुन्द है टू पाई आर एरिया उफ क्रॉस सेक्षिन टू पाई आर ते असी आर नो चेंज करना है क्योंकि साथ देको तो कोश्चन दे विच ढायमेटर देते दा तो तो नो तोऑ में की किता है इस दे विच्च जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्षिन ही उधी जगा दे लिख देता पाई आर स्केर उस्तो बाद आर नू असी चेंज कर देता है आर नू किदे चेंज किता है डी बाए टू क्योंकि कोशन दे विच डायमेटर दी गल किती गई है तो एसा डेकोल और जिस्टेंस दा फार्मूला बन गया रो एल ते पाई टे डी बटा दो स्केर कोंकि आरी जगर ऐसी बपूट कर दी बाटा दो उन कोशन बेच से कि इफ डायमेटर इस डवल अगर डायमेटर नों ही डवल कर देने हा यह ली ए तो आदे Agency ग Осंते क्यागा जीए जऺंज धर डायमेतर से अ्ठीट वैवल कर देने जे इस फैस दा फार्ट लिए टूडीत टास स्केर और जगो जो इसे कैलकूलेशन करांगे थे कि पहला जेगा जैए को श्योर का प्रफशा रचिश पिलूर m इक्वेशन नंबर से पहली एक्वेशन नंबर में आई है first equation जो फर्स्ट केस से बिच बनी है और अगर थे डायमेटर डबल कर देने तो उधी resistance जड़ी है और किन्हीं हो जाएगी फ्रॉम इक्वेशन नमबर फर्स्ट ए सेक्ट जो किन्ना आएगा वन बाई फोर उधे जड़ी रिजिस्टेंस जड़ी है किन्नी हो जन्दी है एक बटा चार तो उस दी जो टोटल रिजिस्टेंस हो किन्नी हो जाएगी एक चुथाई ऑप्शन थर्ड इस दा राइट अंसर आजएगा नेक्स्ट कोशन नमबर फर्स्ट ए कि किसे कंड़क्टर दी रिजिस्टेंस दास ओम है उस कंड़क्टर दी लंबाई नो किन्ना वदाया जाएगा कि उस दी जड़ी रिजिस्टेंस हो वी ओम हो जाएगी किसे एक डक्टर दिर जिस्टेंस एगी है जी दस ओम कोई एक डगटर है उस दी जड़ी किन्नी है एक यह दास ओम उस घृटर दो जानी अगर दास नो दुगना कर दिये तो उधी जड़ी रिजिस्टेंस है डवलो जन्दी है ते अधी लंबाई भी की हो जाएगी दुगनी तो इधा मीस है क्योंकि जड़ासी फार्मूला किता है कि जड़ी अर्जिस्टेंस है ओ डिरेक्टली प्रपोर्शनल हों दिये वी विदे गी जा लेंठ व जे ते अधी ऐजिस्टेंस वी वदेगी इनों सी कहने जिस इस और अगर दनी रेजिस्टेंस है यह संधी आई व MP करना चाहने सबस्क्राइब किन्क्राइगे तो ना आओंग्छंु क calendar सड़ी दिए चीजाने की दो गुना अगर उस लंबा य दो गुना वदा अंगे ताहु ऊसरी जटी रिख स्टेस्टेंस ऐफ लंबाई, जडील ऐल क्रॉस अरिया आ यह तिर जिस्टी भेटी ए το रहो हो समी करनाँ थे अहां १ जधे सम में पहले ना नुमेरिकल व्यासी का आगया रो एल बट्टा ए तो ए दे विचे से कैपिटल शो किते दा ए ओप्शन फर्स्ट इस दा राइट अंसरा देगा इस ए फार्मुले दे बराबर एगी सी जो रिजिस्टेंस है नेक्स्ट कोशन नमबर 38 है जिसे विचे कि एक ओम एर्जिस्टेंस वी मीटर लंबी तार ते क्रॉस सेक्शेन दा खेतरफल किन्हागे डो वर्गersch मिली मेटर दा उस दी है जड़ी रिजिस्टी वीटी है तो उसी केलकुलेट करनी है तो resistivity दे फार्मोले देना तो सी इननों calculate कर सकते हो क्योंकि जो resistance है वो बराबर होंदा है resistivity into length by A तो जदो असी resistivity दे value करड़ांगे तो resistivity cross multiply आज़ेगा resistance area of cross section दे नीचे की आज़ेगा L जदो तो सी value put करोगे इस दा जो answer है वो आज़ेगा एक गुना दस दी पावर माइनस सत ओम मीटर ए नुमेरिकल नों भी असी copy दे समझ देया ताकि अच्छे तरीके देना समझ आ जाए देखो जी इस नुमेरिकल नों भी इस तरह कर सकते है जिस देविच जड़ी resistance है एक ओम देती दी है लेंक्ट जड़ी है वी ओम देती दी है एरिया अफ क्रॉस सेक्षन देती है दो वर्ग मिली मीटर सब तो पहला असी मिली मीटर नों की देचा चेंज करांगे मीटर दी विच्चे में पता है कि यदा हजार मिली मीटर हो किसदे बराबर हुण को य движ बराबर हुण दॉन यह एक मिली मीटर दी जैड़ी वैल्यूंऔर आसी क्यल्कुलेट करांगे तो कि麼 nat हजायगी 15 pouch 1000 एक बटा दास्ती पावर छे क्योंकि जो तो एक बटा हजार गुना एक बटा हजार करांगे तेनों सी सिद्धा शॉट्च कर लेने एक गुना दास्ती पावर शे कर लेने कोशन में देता है दो मिली मीटर स्क्वेर दो मिली मीटर जाने के किना जाएक है दो बटा दास्ती प और फर्मूला और ऑगया और एरिया आफ क्रॉड सेक्शन थे थले आगया लेंग्ध है तो और सब्सक्राइड आगया दो लॉट्टा दस दी पावर छे थे था जो लेंग्ध देती दिए ओक इनगी आगी जी वी मीटर बी मीटर जो तुस्टी जी सविए जडी कल्क्लेशन क करोगे या गया दो बटा दास थी पावर छे गुना नीचे जो बी है ओ उल्ट जाएगा एक बटा भी हो जाना है तो इदी कटिंग करोगे तो अटेको नीचे किना आ गया दास यानि कि दूसी इन लिख सकते एक बटा दास इदी पावर की नहीं हो जाएगे जी साथ क्योंकि दास थी पावर माइनस सेवन ओम मीटर क्योंकि जदो असी ऐवाले फ्रेक्शन उपर लेके जावांगे तो इसी जड़ी पावर है वो दा साइन चेंज हो जान्द है माइनस से विच आ जान्दी है इस कारण जो इस ता अंसर है और जो इस दा अंसर है ओप्शन सेकंड इस अंसर है इक गुना दास थी पावर साथ माइनस साथ एक गुना दास थी पावर माइनस साथ ओम मीटर क्योंकि जो रिजिस्टिविटी दा जोनट है ओम मीटर तो नेक्स्ट कोश्चन नंबर थर्टी नाइन है जिस दे विच है कि कॉपर नू बिजली निया तारा बनावन कि तजहीर प्रेफरेंस क्यों दित्ती जंदी है काप नू बिजली न है नन्वा से क्यों दित्ती जंदी ओप्षिन है कि ए बिजली दा चंगा चालेख है इस दी रिजिस्टिविटी काफी काट है इस दी resistance काफी काट हों दिया है जा उपरोक्त सारे ही इज़ा जो right answer आजएगा उपरोक्त सारे ही आजएगा कोईकि एक बिजली दा चंगा good conductor है इस दी जो resistivity काफी काट है इस दी resistivity है देख सकते हो सकरीं दे 1.72 गुना 10 दी पावर माइनस 8 ohm meter है और इस दी resistance काफी काट हों दी है और उपरोक्त सारे ही तत इस दे ना जड़े है सबंदतन तो next question है question number 40 जिसे विच हीट लिखे है विच्चों केड़ा ठीक है किसे पदार्थ दी resistivity उस दी लंबाई अते cross section area ते निरबर नहीं कर दी किसे conductor दी resistance उस दी लंबाई अते cross section ते निरबर कर दी है ते resistance दा जड़ा जुनट है और उम है तो इस दा जो right answer और परोक्त सारे ही तत जड़े है इस दिनाल सबंदतन और परोक्त सारे ही सही है क्योंकि किसे पदार्थ जड़ी resistivity है उसी लंबाई अते cross section ते निरबर नहीं कर दी किसे conductor दी जड़ी resistance है उसी लंबाई अते cross section ते ओम है इस करने से जो answer ओ लास्ट option is the right answer है तो next part असी अगली वीडियो पर जिस्क्रस करांगे अगर तो वीडियो अच्छी लगी थे वीडियो लाइक और शेयर जरूर करना तनवाद जैहिद